नमस्कार, स्वागत है सभी का बाजार की चाल में। मैं हूं आपके साथ अखिलेश रेड्डी और बाजार की चाल में आज कृषि फसलों के वायदा बाजार के ऊपर चर्चा होने जा रही है। शाम के कारोबारी सत्र में जानेंगे कि आज शाम के कारोबारी सत्र में कृषि फसलों का वायदा बाजार कैसा कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है और उस पर हमारे जानकार की क्या राय है। सबसे पहले चर्चा करेंगे यहाँ पे कैसे सीड से, और कैसे सीड पर चर्चा करने के लिए इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं मोतीलाल ओसवाल के वाइस प्रेसिडेंट अमित सजेजा जी। अमित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका Market Times TV पर।
जी जी नमस्कार।
नमस्कार अमित जी। अमित जी, देख रहे हैं कि आज कैसे सीड का अक्टूबर वायदा 6000 पर 6090 के स्तर पर कारोबार करता हुआ नजर आ रहा है। देख रहे हैं कि जो 6100 के ऊपर सस्टेन होकर चल रहा था काफी दिनों से, आज वो 6000 के दायरे में है। आपको क्या लगता है ये कैसे सीड में सीमित दायरे का जो सिलसिला है ये कब तक जारी रहेगा और कैसे सीड में बढ़त कब तक देखने को मिल सकती है?
जी देखिए, मेरे हिसाब से जिस तरह से हमने ग्वारसीड और ग्वार गम में एक बड़ा कंसोलिडेशन देखा है और हमने पिछले 2 दिनों में एक ब्रेकआउट देखा है या ऊपर की तरफ चलते हुए देखा है, उसी तरह ग्वारसीड में भी एक कंसोलिडेशन फेज चल रहा है जो मेरे हिसाब से 4 या 5 सेशन और चल सकता है, जहां पर दाम हो सकता है हमें दोबारा 5930 से 40 तक देखने मिले। लेकिन ओवरऑल मुझे लगता है कि अब ये जो कंसोलिडेशन है शॉर्ट लिव्ड है, यानी बहुत ज्यादा देर प्राइसेस जो है नहीं टिकेंगे इन भाव पे और अपसाइड हमें जल्दी देखने मिलेगा। इमीडिएट तौर पे 6300 का ब्रेकआउट होगा और उसके ऊपर जब भी price चलेगी तो हो सकता है कि हम 6700 से 800 जो हमने लगभग अगस्त में लेवल देखे थे वो दोबारा देख पाएंगे।
जी
तो मुझे लगता है कि 4 या 5 सेशन की कंसोलिडेशन के बाद हमें दोबारा तेजी लौटते हुए दिख सकती है।
जी, तो यानी कि कैसर में तेजी आएगी, लेकिन थोड़ा सा वेट करना पड़ सकता है और फिर कैसर के अंदर काफी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। ये अमित जी, बात करें अगर बिनौला खल की, तो बिनौला खल में आपको क्या लगता है? खबरें तो ये निकल रही हैं अभी कि जो कॉटन है, कॉटन की कीमतों में तेजी देखने को मिल रही है, अच्छे खासे लेवल पर है और प्रोडक्शन भी कम ही रहने का अनुमान है। क्या उसका असर बिनौला की कीमतों पर पड़ता हुआ नजर आ पाएगा?
जी बिल्कुल, देखिए फिलहाल तो देखने मिला है और कुछ समय पहले जैसे हमारी बात हुई थी कि 2300 के आसपास बॉटम आउट हो चुका है ऐसा लग रहा है और 2700 तक जाने की संभावना है। तो हमने एक दो अटेम्प्ट जरूर देखे हैं, 2650 तक के हाइज भी देखे हैं बिनौला खल में और मुझे लगता है कि एक दायरे का कारोबार हो रहा है, लेकिन कुछ ही समय में हमें 2700 तक के लेवल दोबारा देखने मिलेंगे और हो सकता है कि एक्सट्रीम केस में करीबन 2820 तक जाने की भी संभावना है। तो जो M6 cotton पे एक ऊपरी दबाव है, इन the sense की अपसाइड ट्रेंड है, वो बिनौला खल में भी रिफ्लेक्ट होगा, ऐसा मेरा मानना है। वहीं M6 cotton भी मुझे लगता है कि 32,000 से 32,200 तक जाने की संभावना है, जिस वजह से भी बिनौला खल एक अप ट्रेंड में आ सकता है।
जी, ये सब जी अगर नजर डालें स्पाइस कॉम्प्लेक्स की ओर, तो अब खबरें निकल के सामने आ रही हैं कि सितंबर में मसालों का जो एक्सपोर्ट है वो लगभग 30% तक गिरा है। आपको क्या लगता है जिस हिसाब से एक्सपोर्ट डिमांड कम हुई है उसका असर मसालों की वायदा बाजार पर कितना देखने को मिल पाएगा और क्या जो फेस्टिवल डिमांड है इस चीज को कवर अप करना पाएगी?
जी बिल्कुल। देखिए, मेरा मानना है कि जो एक्सपोर्ट में कमी आई है उसका कहीं ना कहीं भरपाई जो है to very large extent domestic मांग से हो सकती है और हमने जो एक्सपोर्ट में कमी आई है वो रिफ्लेक्ट भी किया है प्राइसेस में। हमने देखा है कि जहाँ पर हल्दी वायदा एक समय पर 9,000 के ऊपर भी चला गया था, वहीं रिसेंटली भी हमने अगस्त में करीबन 8,800 के लेवल देखे।
जी
तब तो क्योंकि जो एक्सपोर्ट मांग है उसमें कमी आई है, उस वजह से हमने प्राइसेस को संभलते हुए देखा है 7,000 के करीब। लेकिन अब मुझे लगता है क्योंकि फेस्टिवल डिमांड यहाँ से प्राइस को सपोर्ट कर सकती है, तो हो सकता है कि हल्दी वायदा हमें आगे चलते हुए करीबन 7,800 तक देखने मिले 1 से 1.5 महीने के पर्सपेक्टिव से। वहीं धनिया में हमने काफी प्राइसेस को संभलते हुए देखा है, तो ऊपरी स्तरों से 8,800 से फिसल कर 7,500 तक चली गई थी, लेकिन उसके बाद मुझे लगता है कि एक दायरे में जो कारोबार हो रहा है इवेंचुअली प्राइसेस ऊपर निकल पाएंगी। 8,300 का एक इमीडिएट ब्रेकआउट है, अगर उसके ऊपर निकलती है तो हमें 8,800 दोबारा देखने मिल सकता है। तो मुझे लगता है कि हल्दी में और खास करके धनिया में तेजी की संभावना बनी है।
जी, ये सब में जी नजर डालें अगर ग्वार कॉम्प्लेक्स की ओर, तो ग्वार के कॉम्प्लेक्स में हमने सुबह के कारोबारी सत्र में काफी अच्छा उछाल आते हुए देखा था। 5% का ऊपरी सर्किट गम की कीमतों में और 3% का ऊपरी सर्किट ग्वार सीड की कीमतों में लगता हुआ नजर आया था। आपने जो लेवल्स दिए थे ग्वार गम के कि 11,100 11,200 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं और ग्वार सीड में 6200 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। आज सुबह के कारोबारी सत्र में आपके वो दोनों लेवल्स अचीव होते हुए नजर आए। अब आपको क्या लगता है जिस हिसाब से एक अचानक से ब्रेकआउट देखने को मिला था लेवल्स के अंदर, तो अब कीमतें कहां तक जा पाएंगी?
जी बिल्कुल। देखिए, जब price नीचे भी आ रही थी मैंने यही कहा था कि 9,000 से 9,200 के करीब price संभलनी चाहिए और लॉन्गर टर्म बेसिस मुझे लग रहा था कि 12,000 तक के स्तर भी देखने मिलेंगे।
जी
तो मैं अभी भी यही मतलब जो मेरा व्यू है यही है कि फिलहाल जब तक 10,000 से 9,800 के ऊपर प्राइसेस सस्टेन करेंगे तब तक इमीडिएट तौर पे तेजी का रुख बना हुआ है। और क्योंकि 10,500 के ऊपर हमने आज प्राइसेस को चलते हुए देखा है ग्वार गम में, तो ये पॉसिबल है कि 10,500 और उसके बाद 9,800 ये दो इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेंगे और 11,200 के निकलने पर हमें 12,000 तक के भी स्तर ग्वार गम में देखने मिलेंगे। वहीं पर 6,200 के जो स्तर हैं ग्वार सीड में, जिस तरह आपने बताया, वो आज हमने हासिल होते हुए देखे। 6,200 के ऊपर यदि डेली क्लोज आने में कामयाब होती है प्राइसेस तो पॉसिबल है कि हम 6,500 से 6,600 यानी जो हमने सितंबर और उसके पहले अगस्त में ये लेवल देखे थे वो दोबारा प्राइसेस छू सकते हैं। तो मैं अभी भी तेजी ही प्रेफर करूंगा। सिर्फ ये है कि शॉर्ट टर्म बेसिस हो सकता है हमें ग्वार सीड में करीबन 5,970 से 5,950 के दाम देखने मिले, वहां से तेजी की जा सकती है। उसी तरह से ग्वार गम में 10,000 से 10,100 तक के भाव मिले तो वहां पर बाइंग दोबारा इनिशिएट की जा सकती है।
जी, तो यानी कि प्राइसेस अभी भले ही थोड़े ऊपर नीचे हो जाएं, लेकिन अमित जी के अनुसार ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों में तेजी का ही रुझान है। हालांकि उन्होंने जो लेवल्स दिए हैं उनके ऊपर एक सस्टेनेबिलिटी देखना बहुत जरूरी है ग्वार गम और ग्वार सीड की कीमतों का। अगर उसके ऊपर सस्टेन हो जाती हैं कीमतें तो ग्वार गम में 12,000 तक के लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। तो यानी कि ग्वार गम में अगर टेक्निकली भी देखा जाए तो जो चार्ट्स हैं वो भी ठीक ठाक हैं, और अगर फंडामेंटली बात करें तो इस बार जो ग्वार का प्रोडक्शन रह सकता है वो पिछले साल के मुकाबले लगभग 45 से 50% कम है। पिछले साल हमने ग्वार का जो प्रोडक्शन देखा था वो लगभग 50 लाख बोरी का देखा था, और इस बार जो जानकार बता रहे हैं जो प्रोडक्शन रह सकता है ग्राउंड लेवल पर जो रिपोर्ट्स निकल के सामने आई है वो लगभग 20 से 25 लाख बोरी रहने का अनुमान है। तो एक तो इंडस्ट्रियल डिमांड बढ़ जाना और ऊपर से वायदा में भी कीमतें उछलना, तीसरा प्रोडक्शन कम रहना, तो ओवरऑल जो रुझान है ग्वार में अभी हाल फिलहाल में तेजी का रह सकता है। ये समय जी बात करें अगर एमसीएक्स कॉटन की, तो एमसीएक्स कॉटन में आपको क्या लगता है, एमसीएक्स कॉटन की कीमतें अभी क्या रहेंगी?
जी, जिस तरह मैंने एमसीएक्स कॉटन की अभी बात की थी कि 32,000 से 32,200 तक जाने की संभावना है, तो मुझे लगता है कि अभी भी तेजी का रुख बना रहेगा। बहुत ही इमीडिएट तौर पे 30,600 का एक इमीडिएट सपोर्ट है और उसके ऊपर अगर प्राइसेस दोबारा सस्टेन होने में कामयाब हुई, एक या दो दिन और डेली क्लोजिंग आ गई तो हम देख पाएंगे कि करीबन 32,200 तक के लक्ष्य देखने मिलेंगे। ओवरऑल डाउनसाइड में 29,500 के ऊपर जब तक दाम टिके हुए हैं तब तक बाय ऑन डिप की ही रणनीति अपनानी चाहिए और जो भी डिप भी अगर मिले 30,000 से 30,100 तक तो बाय ऑन डिप किया जा सकता है और अपसाइड में 32,200 का एक short to medium term target लिया जाए।
जी, ये समय जी बात करें अगर एडिबल oil कॉम्प्लेक्स की, तो अब देख रहे हैं कि पहले तो सोयाबीन की जब से अराइवल्स आने लग गई मंडियों के अंदर तब से सोयाबीन की कीमतें इंपैक्ट करनी चालू हो गई हैं और अब 5400 5000 के घरों में कारोबार करती हुई नजर आई। उसके बाद देख रहे हैं कि इसके साथ साथ अब sarson की मस्टर्ड सीड की भी जो कीमतें हैं वो भी नरमी के साथ कारोबार करती हुई नजर आ रही हैं, जबकि फंडामेंटल्स मजबूत हैं। अमित जी आपको क्या लगता है, जिस हिसाब से sarson के फ्यूचर पर होल्ड लग गया है, एक बैन लग गया है सेबी द्वारा, और अब सरकार भी तेज हो गई है, सरकार भी जो एक्शन में आ गई है खाद्य तेलों को लेकर, इसलिए अब स्टॉक लिमिट लगा दी गई है, तो इसकी वजह से, इन सब फैसलों की वजह से एडिबल oil पैक आने वाले कुछ महीनों में कैसा रह सकता है?
ठीक है, एडिबल oil कॉम्प्लेक्स में मैं सोयाबीन, सॉरी माफ कीजिएगा, सोया oil और सीपीओ, इन दोनों में इफेक्ट मैं तेजी प्रेफर करूंगा, क्योंकि पिछले बार भी जैसे हमारी बात हुई थी कि निचले स्तरों से हमें बाइंग देखने मिल रही है और ऊपरी स्तरों पर मिल रहा है, तो मैं ये प्रेफर करूंगा कि जब भी सोयाबीन के price 1285 से 1300 के करीब आए तो वहां पर बाइंग बनाई जा सकती है। वेरी शॉर्ट टर्म बेसिस 1320 तक के इमीडिएट सपोर्ट है जहाँ से शॉर्ट टर्म बाइंग पोजीशन बनाई जा सकती है। हालांकि इसमें जो अपसाइड भी होगा वो लिमिटेड होगा 1395 से 1410 तक रिफाइंड सोया oil में, और सिमिलरली सीपीओ में 1120 के करीब एक इमीडिएट स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, जबकि इंट्राडे या जो सबसे नजदीकी सपोर्ट है वो 1145 के करीब है। तो जब तक ये लेवल होल्ड कर पा रहा है बाजार तब तक पॉसिबल है कि हम 1180 और उसके बाद 1210 तक के लेवल सीपीओ में भी देख पाए। तो ओवरऑल एडिबल कॉम्प्लेक्स में मुझे लगता है कि सोयाबीन और सीपीओ इन दोनों में तेजी का रुख रहेगा, लेकिन डीप डिप्स पे बाइंग की जा सकेगी। जहां तक sarson का सवाल है, एक तरह से बैन भी लगा दिया गया है, तो जिस तरह चलन में हम देखा है कि एक सीमित दायरे में कारोबार हो रहा है, हो सकता है कि हम मस्टर्ड में भी शुरुआत में हमने दबाव तो डेफिनेटली देखा है, क्योंकि जो बाइंग पोजीशन जिन्होंने ली थी वो निवेशक अभी स्क्वायर ऑफ कर रहे हैं, लेकिन डाउन साइड में 7700 के करीब एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, उससे नीचे जाती है नहीं दिखती प्राइसेस, और हो सकता है कि हमें दोबारा एक महीने के पर्सपेक्टिव से 8700 के भाव देखने मिल जाए। तो फिलहाल जो है वो मुनाफा वसूली का दौर चल रहा है, लेकिन निचले स्तरों से मुझे लगता है कि हमें sarson में देखने मिलेगी और एक एवरेज price जो है वो 8300 से 350 तक नेक्स्ट 1 से 1.5 महीने देखने मिलेगी।
जी अमित जी, जानना चाहेंगे आपसे वो टॉप पिक्स जिनके अंदर अच्छा मुनाफा कमा के चला जा सकता है आगे भी।
जी देखिए, मेरे हिसाब से शॉर्ट टर्म बेसिस ग्वार गम या ग्वार से दोनों में से एक बचा जा सकता है। ग्वार गम में मुझे लगता है कि 9800 से 10,000 का स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, तो उसके करीब अगर मिलता है तो बाई कर सकते हैं। 11,200 का पहला टारगेट होगा और 12,000 का नेक्स्ट बड़ा टारगेट होगा। सेकेंडली मुझे लगता है कि एक बार हल्दी वायदा में इन स्तरों से बाइंग कर सकते हैं। अपसाइड में 7,500 का एक इमीडिएट टारगेट होगा और 7,650 का नेक्स्ट टारगेट हो सकता है, जो हमें एक हफ्ते के पर्सपेक्टिव से देखना पड़ेगा।
जी बहुत बहुत शुक्रिया अमित जी हमारे साथ जुड़ने के लिए, जानकारी साझा करने के लिए। तो ये था एक छोटा सा कृषि फसल बाजार का अपडेट कि शाम के कारोबारी सत्र में कौन सी कृषि फसल वायदा बाजार में किस भाव पर कारोबार करती हुई नजर आ रही है, क्या फंडामेंटल्स हैं, क्या टेक्निकल चार्ट्स कहते हैं और एक्सपर्ट्स का क्या कहना है उनके ऊपर। तो फिलहाल बाजारों की चाल में बस इतना ही, लेकिन आप कहीं जाना मत क्योंकि खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही बना हुआ है Market Times TV पर।